दोस्तों कल से कुछ मल्टीपल इवेंट जो डायरेक्टली मार्केट को इंपैक्ट करेंगे, दिन कम है, आपको पता होना चाहिए, और हर एक दिन पर दो अपडेट हैं, तो आप समझ सकते हैं कि इंपैक्ट कितना पड़ने वाला है। और ऑलरेडी मार्केट देखिएगा काफी डिफरेंट जोन में देखने को मिल रहा है, तो उन पर्टिकुलर देखिएगा अपडेट्स का हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, पहले याद रखेंगे, नोटेड डाउन करिएगा तुरंत। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि मार्केट में इस तरीके के मूव आने वाले, इस तरीके के मूव डायरेक्टली आपको देखने को मिलेंगे। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको पता है कल 28 नवंबर है, फिर 29 और 30। तो अब यहाँ पे इलेक्शन ओवर हो चुके हैं मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, तेलंगाना, मिजोरम, 5 स्टेट। और बीजेपी की जो साख है वो पूरी तरीके से, पूरी तरीके से यहाँ पे दांव पे लगी हुई है, पूरी तरीके से दांव पे लगी हुई है। तो इसलिए अगर यहाँ पे 3 राज्यों में, अ, बीजेपी की सरकार बन जाती है और 2 राज्यों में नहीं बनती है तो चलेगा, लेकिन अगर most of the state like देखिएगा छत्तीसगढ़ में तो पहले से नहीं है, राजस्थान में पहले से ही नहीं है, और मध्य प्रदेश में देखिएगा इनकी सरकार थी, तो आपको पता है कि यहाँ पे ये 3 राज्य बहुत ही क्रूशियल हैं लोकसभा इलेक्शन के लिए, बीजेपी के लिए, जिसके एग्जिट पोल के नतीजे और प्रिडिक्शन सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। गर्मा गर्मी चल रही है, अगर ये बीजेपी के फेवर में आता है तो मार्केट इसको एंजॉय करेगा, और अगर नहीं आने वाला है, जिस तरीके से आपको पता है यूट्यूब पे कई सारे प्रिडिक्शन आपको देखने को मिल जाएंगे, तो यहाँ पे मार्केट इससे डायरेक्टली इंपैक्ट करेगा और मार्केट में बड़ा मूव देगा। तो इसलिए be ready for it. Exit poll के नतीजे बहुत इंपॉर्टेंट हैं। फिर दूसरी चीज आपके लिए पता है, पावेल का स्पीच है, जीडीपी ग्रोथ का डेटा आएगा। तो अगर आप देखेंगे पूरी तरीके से यूएस के थर्ड क्वार्टर के जीडीपी का डेटा आपको देखने को मिलेगा, वो है 29 नवंबर, यानी कि जस्ट कल के बाद परसों का दिन, जिस दिन आपको देखने को मिलेगा क्या, Nifty बैंक की एक्सपायरी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, इसमें बताने की जरूरत नहीं है आपको। और the US economy grew at 4.9% annual pace for the third quarter. और अगर ये डेटा काफी शानदार आता है तो ये फेड के लिए थोड़ा सा चिंता की बात होगी, ये आपको पहले से पता है, क्योंकि इकॉनमी में अगर स्ट्रेंथ है तो इसका मतलब इन्फ्लेशन को कम नहीं किया जा सकता, तो ये बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा, इसके लिए भी रेडी रहिएगा।
अब आगे बढ़ते हैं। आगे अगर आप देखेंगे तो पावेल की स्पीच भी आपको देखने को मिलने वाली है जो इम्पैक्ट करेगी, लेकिन इम्पैक्ट आपको इस हफ्ते कैसे देखने को मिलेगा ये इस बात पे निर्भर करेगा जो 29 नवंबर को जो डेटा आएगा। तो अगर आप देखेंगे जो भी डेटा आने वाला है उसके बेसिस पे पावेल की जो स्ट्रैटेजी है उसको मार्केट प्रेडिक्ट करके मोमेंटम दे देगा। तो इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये पर्टिकुलर इवेंट, तो फोकस करिएगा। अब यूनाइटेड स्टेट्स में कई सारे देखिएगा डेटा ऑलरेडी आज आ चुका है। फिर अगर आप देखेंगे यहाँ पे ट्यूसडे को कोई डेटा नहीं है, ये बड़ा डेटा आएगा वेडनेसडे को, फिर थर्सडे को, फिर फ्राइडे को। तो ये पूरा इवेंटफुल हफ्ता रहने वाला है पूरी तरीके से। तो इसलिए सारा डेटा अमेरिका से आना है, be ready for it for the more volatility. फिर अगर आप देखेंगे हमारा जीडीपी डेटा भी आएगा 30 नवंबर को, और यहाँ पे जो इकोनॉमिस्ट हैं वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं 6.8 टू 7%, ठीक है। This is lower than the 7.8% growth recorded in April June quarter. तो अगर ये कम होके आता है तो मार्केट कहीं ना कहीं से थोड़ा परेशान होगा, क्योंकि इंडिया को फास्टेस्ट जीडीपी लगातार बने रहने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो यहाँ पे लगातार उसी ग्रोथ से मोमेंटम को कैरी ऑन रखे। फिर आपका देखने को मिलेगा ऑटो सेल का डेटा जो कि दिसंबर 1 को आना पड़ा, आने वाला है। इसमें आपको पता है दिवाली, धनतेरस और आपको पता है नवरात्रि, बहुत सारी चीज़ों का डेटा है और ये बहुत स्ट्रॉन्ग ग्रोथ का प्रेडिक्शन देगा। अगर ये शानदार आया है लास्ट ईयर के कंपैरिजन में तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आपको पता है Nifty ऑटो सपोर्ट करता है, एक वेटेज सेक्टर है Nifty 50 में, और अगर इसमें सुस्ती देखने को मिलती है तो ये पूरे के पूरे सेक्टर के लिए तो अच्छी बात होगी नहीं और इकॉनमी के लिए भी अच्छी बात नहीं होगी, क्योंकि ये ऐसे इवेंट होते हैं, ये दिवाली, नवरात्रि, ये ऐसे इवेंट होते हैं जहां पे पूरे साल की स्ट्रॉन्ग ग्रोथ दिखाई देती है और पूरे साल की स्ट्रॉन्ग स्पेंडिंग दिखाई देती है। तो इसलिए ये डेटा भी आपको ध्यान में रखना है। मल्टीपल इवेंट आपको देखने को मिलेंगे, कोई भी ऐसा इवेंट, कोई भी ऐसी चीज पे देखिएगा आप इग्नोरेंस नहीं कर सकते जिससे मार्केट पे इंपैक्ट पड़ने वाला है। तो नोटेड डाउन कर लीजिए। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.